नमस्ते मैं अनुरादा अनुरादा कुकिंग एल लाइफ इस्टाइल में आप सभी का स्वागत है और आज मैं बिल्कुल यूनिक इस्टाइल में पालक पनीर पराठे की रेसपी लेके आई हूँ तो पूरी वीडियो को जरूर देखें तो आएए मैं इसकी पूरी रेसपी यहां मैंने ताजी बिल्कुल फ्रेस पालक की पतियों को मैंने ले लिया है जिसे की धोकर साफ कर लिया है और मैंने यहां पानी गर्म होने के लिए रखा था पानी जब गर्म हो गई तो मैंने पालक की पतियों को इसमें डाल दिया और हमें बस दो मिनट के लिए ब्लांच के लिए पालक की पत्यों को पानी में रख देना हैं गैस का फ्लेम भी मैंने बंद कर दिया है और दो कि बनी के बाद olan मैंने ठंड़ी कौ निकार दिया इस我知道 को करना हुझ युदा और इसे जो पेश्ट तद्यार वी और पालोЕ है की कर्ण गेजान कर देना publication जाल और इसका में गलाने लहसन और हरी मिर्च और ठार सकते हैंwhat that was जबता हिसे प्री कारो कर लिया है और लिया में ठाल Infelum कर दिया कर लिया है और इसे डह कर भी मारा टकर इसे रेस्ट होने के लिए रख देख दे के दाने को लिया है और इस मुंफली को भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ और हमें बिल्कुल धीमी आज पर सारी चीजों को अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है ताकि जो मुंफली है हमारी अच्छे तरीके से फ्राई हो सके जब मुंफली फ्राई हो जाती है तो मुंफली डालने से चटनी जो होती है का टेस्ट बढ़ जाता है और सारी चीचों को फिर हमें बिल्कुल ब्राउन हो चुका है जब फ्राई हो गई फिर हमें इसे मिक्सी में डाल देना है ठंडी होने के बाद मैंने सारी चीचों को मिक्सी में डाल कर एक बार मैंने सुखा ही इसे चला हो चुकी है इस तरीके से बार चटनी बना एक पड़ाठे के सासर्व करें ये काफी तेश्टी चटनी बनकर तयार होती है इदर श्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहां पर सेम कड़ाई में तेल डाला है जीर डाला और एक हरीमीच इसे बारिक मैंने काट लिया था इसमें अदरक कद्दुकस करके मैंने डाल दिया है और एक प्याज था medium size का उसे भी मैंने बारीक काट लिया था इस प्याज को भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ और हमें इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से fry कर लेना है फ्राइ करने के बाद पनीर को मैंने यहाँ ग्रेट करके रखा था इस पनीर को भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ और डाल कर हमें इसे अच्छे तरीके से मिला लेना है और कुछ दिर ही हमें पनीर को फ्राई करना है कि पनीर हमें ज़्यादा फ्राइ करने के ज़रुद नहीं पड़ती है और अब मैं इसमें स्वाद रुशा नमक डाल दे रही हूँ और सारी चीजों को फिर से एक बार मैं मिला दूंगी और इसमें धनिये की पती से मैं इसे घानिश कर दे रही हूँ तो इस टफिंग भी हमारी बनकर बिल्कुल तयार हो चुकी है और इस टफिंग को मैं अब ठंडा होने के लिए रख दे रही हूँ इधर आटा भी हमारा जो रेष्ट हो चुका था इसे भी मैं एक बाइफिर से लेकर इसे मैं अच्छे तरीके से एक बाइफिर मिला ले रही हूँ और इसकी लोई हमें काट लेनी है जो पराठे की साइस की हमें इसे लोई ले लेनी है और लोई को लेकर फिर मैं इसे अच्छे तरीके से इसकी लोई को गोल करके और मैं इसे बेल का तयार कर लूँगी तो इस तरीके से आप भी इसे बेल ले और जो स्टफिंग थी इसे स्टफिंग को फिर चारो तरफ से इसे फैला ले इस तरीके से अगर आप पराठे में स्टफिंग करेंगे नो तो आपके पराठे की stuffing चारो तरफ से फैल कराती है और पराठा हमारा काफी अच्छा बन कर तयार होता है और फिर हमें इसे चारो तरफ से फोल्ड कर लेना है क्योंकि आज जो मैं पराठे बना रही हूँ ये बिल्कुल square के shape में इसे पराठे बनाने वाली हूँ इस shape में आप जरूर बनाए ये जो हती है पराठे काफी attractive देखने में भी लगती है और बच्चे इसे काफी ज़्यादा पसंद करके खाते हैं क्योंकि ये कुछ अलग सा looks में आ जाता है और इस तरह के से stuffing अरा डालते हैं इसirtschaft pneumoniae भी चारी तरफ पराठे में फैल कर आती है तो इसे जब मैंने बेल दिया फिर मैंने इसे तावाई पर डाल दिया है और एक तरफ से सीचा की थी तो मैंने इसे पलट दिया और ऑक्यायद से अलट पलट कर हमें पका लेना है मेरे ट्रिक से तागि आपके पराठे आपको काफी जादा पसंद आएंगे इस तरीके से बनाते हैं तो पराठे आपके बिल्कुल भी नहीं फटेंगे और सारे बिल्कुल फूले पराठे आपके बनके तयार होंगे और काफी ये पराठे सॉफ्ट भी बनते हैं और इसका टे पराठे को मैंने चत्टनी और टॉमेटो केचप के साथ सर्व किया है तो उन्हें बच्चे खाना बहुत जादा पसंद करते हैं और एक बार मेरी तरीकी से इस पराठे को ज़रूर बनाकर टाई कीजिएगा इसका टेस्ट काफी अच्छा आता है और इसे इस चत्नी को भी ज़रूर बनाएगा इस पराठे के साथ इस चत्नी का कम्मिनेशन काफी अच्छा होता है और इसे मैं तोर कर भी दिखा दे रहे हूंगे इसका टेक्शर कितना अच्छा है इसमें पनीर काफी अच्छे तरीके से पनीर इसमें आ चुका है तो हमारा पराठा काफी अच्छा टेस्टी और हेल्दी बना है एक बार आप भी मेरे तरीके से इस पराठे को बनाए और मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जुरू बताएंगा वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को लाइक से सस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना बूले फि करना बस्ट पराठे को बस्ता हो